दोस्तों अभी आप जिस फोन या PC पर ये वीडियो दिख रहे हैं, उसको बनाने में न जाने किन्दे जीनियस लोगों का हाथ है और कैसे हमार इमेजिनेशन से हम सिंपल काउंटिंग प्रेम अबेकस से आज के एडवांस स्मार्ट फोन या PC तक पहुँचे और इस बीच क्या क्या हुआ वो सभी जानने के लिए वीडियो को एंड तक जुरूर देखा है अब एकस जीसे काउंटिंग फ्रेम भी करते हैं या लगबग 500 BC में इन्वेंट क्या गिया था यह एक सिंपल टूल था जिसे की सिंपल सब्ट्रेक्शन और एडिशन कर सकते थे आज भी इसका प्योग बच्चों को अरित्मेटिक पढ़ाने में किया जाता है लगबग 17th सेंचुरी तक यही एक मसीन थी जो फास्टेस्ट क्याल्कुरेशन कर सकती थी प्लेश पास्कल जो एक फ्रेंच साइंटिस्ट थे और उनके फादर जो एक टैक्स आपसर थे तो अपने फादर की कल्कुरेशन में हेल्प करने के लिए 1642 में मात्र 18 साल की उम्र में रूने एक कल्कुरेटर बनाए जिसे पास्कलीन के आ गया यह कल्कुरेटर गियार बेस था जिसमसे एडिशन और सप्रेक्शन कर सकते थे पास्कल के कैलकुरेटर को इंप्रूब करते विए 1671 में जर्मन मैथेमेटिशन लैबनिज ने कैलकुरेटर बनाया जो एडिशन और सब्ट्रेक्शन के साथ साथ मल्टिपिकेशन, डिविजन और स्क्वेर उट भी कैलकुरेट कर सकता था लगबग अगले 300 सालों तक इसी कैलकुरेटर का प्रियुक किया गया साथी लैबनिज नहीं हमें बाइनरी कोर्स के बारे में बताया कि हम किसी भी नंबर को केवल 2 डिजिट 0 और 1 के रिपिटिशन द्वारा डिनोट कर सकते हैं से जिनकी कम्प्यूटर की सोच आज के कम्प्यूटर के जैसे थी जिन Communist को एक सभी डारेक्शन दे इसलिए हुम gagण अपने कंप्यूटर एनलिटिकल इंजन को पूरा नहीं बना पाए क्योंकि गवर्मेंट ने उन्हें फंडिंग करना बंद कर दिया था मैथमेटिशन ओगेस्टा एड़ा ने वेवेज की मसीन को प्रोग्रामेबल बनाने के बारे में अपनी एक नोट बुक में लिखा था इसलिए उन्हें वर्ल्ड फर्स्ट प्रोग्रामर भी का जाता है अब बात करते हैं फर्स्ट जनेशन कंप्यूटर की बैबेज के कंसेप्ट को यूज करके मैथमेटिशन हावर्ड एकन द्वारा 1944 में पहला इलेक्रो मेकनिकल कंप्यूटर बनाय गया जिससे IBM Automatic Sequence Controlled Calculator ASCC या Mark 1 के नाम से जाना जाता है यह कंप्यूटर बहुत बढ़ा था इसकी लंबाई करीब 15 मीटर और वजन करीब 5 तन था इस कंप्यूटर का प्रयोग World War 2 के समय किया गया था जॉन वोन नुमेन ने सबसे पहले इस कंप्यूटर पर प्रोग्राम रन किया था 1946 में University of Pennsylvania के साइंटिस्ट जॉन मौक ली और इकर्ट ने पहला सक्सेस्फुल डिजिटल कंप्यूटर बनाया जिसका नाम था ENIEC यानि Electronic Numerical Integrator and Calculator यह मसीन वैक्यूम ट्यूप पर बेस थी जिसमें 18,000 वैक्यूम ट्यूप का इस्तमाल किया गया था यह कंप्यूटर आज के लेप्टॉप से करीब 2,000 गुना इलेक्रिसिटी यूज करता था इसकी लंबाई करीब 24 मीटर थी और वजन गरीब 30 तन था मौकली और इकट ने हंगरियन मैथमेटिशन जॉन वान नुमेन के कंप्यूटर वर्प को यूज करके 1951 में यूनिवर्सल आटोमेटिक वन यानि यूनिवेक वन कंप्यूटर बनाया यहाँ पहला कमर्शल कंप्यूटर था जो बड़े-बड़े ओगनाजेशन द्वारा खरीदा गया जैसे US Census Bureau ने population count करने के लिए इसी कंप्यूटर का यूज गया था अब बात करते हैं second generation कंप्यूटर की अभी तक कि सभी कंप्यूटर्स vacuum tubes का इस्तमाल करती थी जिनसे की बहुत सी प्रॉब्लम जैसे हीटिंग प्रॉब्लम साधी कंप्यूटर बहुत बड़े और भारी हो जा रहे थे आखिर इस प्रॉब्लम का solution कैसे मिला इस प्रॉब्लम को solution तब मिला जब बैल टेलिफॉन लैप्स के तिन फिस्टिस जॉन बार्डीन, वल्टर ब्रेटन और विलियम स्तॉकली अमेरिकन टेलिफॉन सिस्टम के लिए एक एम्प्लिफायर बनाना चाते थे जो टेलिफॉन सिगनल्स को ज़्यादा दूरी तक ले जा सके जिसके लिए उन्होंने सेमिकंडक्टर मैटरियल का यूज़ करके टांजिस्टर बनाया वैक्यम टूब के जैसे लिए ट्रांजिस्टर को भी स्विच और एम्प्लिफायर के रूप में प्रयोक जा सकता था साथी ट्रांजिस्टर साइड में बहुत छोटे और बहुती कम एनर्जी यूज करते थे यानि transistor वो चीज़ थी जो computer को पूरी दरो से change करने वाले थी और इसलिए physicist John Walter और William को 1956 में वर्ल्ड का सबसे बड़ा science prize यानि Nobel Prize मिला अब computer छोटे, हलके और तेज हो गए थे और इनकी performance परले के मुगाबले बहुती तेज थी और साथी high level programming language, spot on और कोबल का use start हो गए था अब बात करते हैं third generation computers की third generation computers की सुरवात होती है 1964 में तीयस किल भी द्वारा जिन्होंने सभी transistors को एक single semiconductor chip में डालने का concept दिया और इसे integrated circuit या IC का गया जिससे computer का size छोटा हो गया और साथी computer की speed बहुत तेज होगी अब punched card और print out की जगह keyboard और monitor का इस्तिमाल किया जाने लगा अब बात करते हैं fourth generation computers की अब computer कुछ ऐसे ही दिखने लग गई थे जैसे कि हम आजकर दिखते हैं क्योंकि microprocessor का use होने लगा था यानि हजारों integrated circuits को केवल एक single chip में बनाया जाने लगा इसी समय Intel ने अपना first microprocessor Intel 4004 बनाया जो 1940s में पूरे एक room की जगह लेता था वो अब आसानी से आपके हाथ के अतेली में आ सकता था तबी 1973 में Motorola के दो scientist John F. Mitchell और Martin Cooper ने first mobile phone बनाया जिसका वजन करीब 2 kg था अब computer का निर्मा प्रस्टनल यूज के लिए भी क्या जाने लगा 1981 में first IBM बनाया गया इससे घर में इस्तिमाल कर सकते थे इसकी memory माद्रे 256 के भी थी और फिर 1986 में Apple company द्वारा Macintosh PC लांच किया गया अब microprocessor का इस्तिमाल computer के साथ-साथ देली यूज में आने वाले electronic devices में भी क्या जाने लगा इससी बीच माउस graphic user interface का भी यूज क्या जाने लगा लेकिन information के छेत्र में करांधिता भाई जब टिम बर्नस लीने सभी computers को हापस में जोडने का concept दिया और 1989 में World Wide Web यानि इंटरनेट का उश्कार गया अब वो वक्त आ गया था जब इंटरनेट और computers की दुनिया में fastest progress होने लग गई बहुत सारी electronic devices आने लग गए जैसे smartphones, tablets, computers वो भी कम price पर इंटरनेट पर Google search, Facebook, YouTube जैसे website आ गई और Apple ने अपना पहला iPhone 2007 में launch कर दिया और Google ने Android OS का first version 2008 में release कर दिया था अब बात करते हैं 5th generation computer की यानि artificial intelligence की पिछले 10 सालों में हम काम पहुँच गई इस बात का अंदाजर इस बात से लगा सकते हैं परस iPhone जो 2007 में launch हुआ था उसकी कीमत करीब 30,000 रुपे थी और जिसमें केवल 128 MB की RAM थी अब computer का नए दोर आ गया है जिसे हम artificial intelligence करते हैं यानि computer humans के जैसे काम करने लगए हैं जैसे robots, software जो की human की तरह काम कर सकते हैं और सोच सकते हैं जैसे आपके phone में voice recognition का feature जो एक AI का example है जैसे facebook photo upload करते वक्त face को recognize जिसका लेता है या आपको कहीं जाना हो तो google map AI का यूज़ करके आपके लिए shortest way ढूण लेता है AI अभी भी development में है और इसका इस्तमाल extremely रूप से बढ़ा है दोस्ते इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने बर्दस से सिस्टर से या फ्रेंड से इनके लिए यह वीडियो यूसपुल हो सकती है झाल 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 झाल, हो सकते हैं अभी जाए बर्दस से खेटाग झाल